Hello YouTube family, a very good evening. कैसे हैं आप सब? आज मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ कि YouTube पे दो दो चैनल मैं कैसे संभालती हूँ, साथ में मैं घर को किस तरह से मैनेज करती हूँ। तो मैं दूसरे वाले चैनल के लिए यहाँ पर वीडियो शूट कर रही थी और तेजस को लग गई भूख, तो मैंने सोचा कि चलो उसको शाम का नाश्ता दे देते हैं। तो मैं आपको बता दूं, अभी मेरा वीडियो कंप्लीट नहीं हुआ है, मैं आधा वीडियो शूट करके आई हूँ।
तेजस को नाश्ता देने के बाद मैं वीडियो को कंटिन्यू करूँगी। और यहाँ पर मैंने जो है एक साइड जो है दूध चढ़ा दिया है केसर वाला, क्योंकि ठंडी बहुत हो रही है तो तेजस को मैं दो टाइम केसर वाला दूध देने लगी हूँ, क्योंकि ठंडक इतनी हो रही है कुछ कहने को नहीं आपको बताऊँ लखनऊ में। और यहाँ पर मैंने निकाल लिया है मूली, क्योंकि फ्रिज में रखी हुई सब्ज़ी जो होती है ना बहुत ठंडी हो जाती है। अगर आप काटो या कुछ भी करो तो हाथ आपके सुन होने लगते हैं। तो जब तक मैं वीडियो शूट करूँगी, तेजस को नाश्ता दूँगी, तो तब तक के लिए जो सब्ज़ी जो है नॉर्मल हो जाएगी, तो हाथ नहीं सुन होंगे ठंडक में। तो यहाँ पर मैं रिफ़िल कर रही हूँ ऑयल, क्योंकि ऑयल फिनिश हो गया था। और आपको पता है जब भी हम लोग ऑयल रिफ़िल करते हैं पैकेट में, तो जब हम लोग रिफ़िल कर लेते हैं अपनी जो बॉटल होती है उसमें, उसके बाद भी पैकेट में बहुत सारा ऑयल बचता है। तो मैं इस पैकेट को रख दूंगी थोड़ी देर के लिए। और जिस पैकेट में ऑयल आया था पॉलीथीन में, उस पॉलीथीन को मैं अच्छी तरह से फोल्ड करके स्टोर कर लूँगी। कभी-कभी हमें ज़रूरत पड़ जाती है किसी को सामान देने की, या कभी-कभी हम लोग को घर में ही ज़रूरत पड़ जाती है कुछ रखने की, तो हम लोग को पॉलीथीन नहीं मिलती है। तो मैं अच्छी तरह से जो जगह मैंने बनाई है वहाँ पर स्टोर करके रख देती हूँ। तो यहाँ पर जो ऑयल मैंने निकाला था ना, तो उसमें से देखिएगा कितना ऑयल निकलेगा, हमारा थोड़ा बहुत तो काम चल ही जाएगा। इतना ऑयल हम लोग वेस्ट कर देते हैं, आप यकीन मानो। पॉलीथीन से जब भी हम लोग कट करते हैं ऑयल को, और पॉलीथीन जो है बैग जो है ऑयल वाला वो फेंक देते हैं। उसमें काफ़ी ऑयल होता है कि आपके दो तीन पराठे आराम से बन सके। तो यहाँ पर मैंने ऑयल अच्छी तरह से निकाल लिया है। और अब मैं यहाँ पर क्या करूँगी, जो है तेजस को दूध दे दूँगी, क्योंकि केसर वाला दूध हो गया। जब तक वो दूध पिएगा तब तक लिए मैं उसके नाश्ते का इंतज़ाम कर दूँगी। तो ये देखिए पापड़ तल गए हैं, मतलब इतना ऑयल था कि चार पांच पापड़ आराम से तल गए हैं, क्योंकि हम ऑयल कितना वेस्ट कर देते सोचिए जब भी पॉलीथीन से ऑयल निकालते हैं। तो ये देखिए इतने पापड़ तल चुके हैं आराम से। तो चलिए पापड़ खाते हैं। और यहाँ पर मैं तेजस को पापड़ दे दिया है और चाय। मैं शाम को इस सब वक्त जो है तेजस को हल्का ही नाश्ता दे रही हूँ, क्योंकि एक तो विंटर्स है, दूसरी बात ये कि वेकेशंस चल रही हैं तो कहीं भी आना जाना नहीं होता है, तो डाइजेस्ट नहीं हो पाता। जितना हो सकता है शाम का नाश्ता मैं लाइट ही देती हूँ। तो तेजस को कभी कदार हैवी हो जाता है कि अगर जब दिन में हमारा खाना लाइट होता है, तो इसीलिए मैंने उसको जो है लाइट नाश्ता दिया है। और यहाँ पर मैं अपनी ले रही हूँ इवनिंग की मेडिसिन। आप सभी जानते हो कि इधर बीच मेरी तबीयत नहीं सही चल रही है, तो मैं अपना ध्यान खुद रखती हूँ, क्योंकि मुझे कोई भी नहीं आएगा ध्यान रखने, तो मुझे खुद अपना ध्यान रखना पड़ेगा। सारी मेडिसिन्स मैंने ले ली हैं जो शाम की खाई जाती हैं। तो अब मैं वीडियो को कंटिन्यू करूँगी। इसके बाद मैं आ गई हूँ फिर से kitchen में और नेक्स्ट डे की प्रिपरेशन करने, क्योंकि मुझे दिमाग में ये था कि मुझे दूसरे दिन मॉर्निंग में क्या बनाना है लंच में। तो यहाँ पर मैं खड़ी जो मूंग होती है ना, उस वो दाल मैंने निकाल ली है और इसको जो है मैंने बिन लिया है और अब अच्छी तरह से इसको वॉश कर लूँगी। और एक साइड मैंने गर्म पानी चढ़ा दिया है गैस पे। आप देख सकते हो जब भी आप चने की दाल, मूंग की दाल सर्दियों में बनाओ ना, तो ये टिप ज़रूर आजमा के देखिएगा, आपको बहुत आराम रहेगा। तो यहाँ पर गर्म पानी में मैंने धुली हुई दाल को डाल दिया है और इसको मैं सोक करके रात भर के लिए रख दूँगी। तो इससे क्या होगा, जब आप मॉर्निंग में उठोगे आपको बहुत जल्दी होगी। जैसे आप सात बजे आठ बजे खाना बनाते हो तो दाल गलने में आराम रहेगा और आप कोई भी अपनी मनपसंद दाल इसी तरह से बना सकते हो। जैसे हम लोग राजमा छोला एक दिन पहले भिगोते हैं तो आप कर सकते हो। तो यहाँ पर देखिए मैंने भिगो के रख दिया है और साथ में दो तीन बर्तन थे वो भी धुल दिए, क्योंकि ठंडक में बेर बेर हाथ डालना तो पानी में अच्छा नहीं लगता है, फिर भी मैंने धुल दिए हैं ताकि काम थोड़ा से कम हो जाए। अब यहाँ पर मैं आ गई हूँ, मूली को घिस लिया है और आज मैं बनाने जा रही हूँ मूली के पराठे। तो यहाँ पर मैंने जो है मूली को घिसने के बाद उसमें जो है नमक को ऐड कर दिया आधी चम्मच, और अब मैं इसको अच्छी तरह से मिक्स कर दूँगी और 15 से 20 मिनट तक, सिर्फ 15-20 मिनट तक के इसको रख दूँगी। जितना भी मूली में पानी होगा ना एक्स्ट्रा वो निकल आएगा। बहुत से लोग मूली को जो है पका के बनाते हैं, मगर मैं नहीं बनाती हूँ। ये देखिए कितना पानी निकल रहा है। मुझे लगता है कि जब मैं हम मूली को पका देते हैं, भून देते हैं, तो उसका जो टेस्ट, ओरिजिनल टेस्ट होता है ना, वो चीज़ों का चला जाता है, पराठों में फिर मज़ा नहीं आता है। तो आप अक्सर मेरे पराठे जब भी देखोगे तो ओरिजिनल टेस्ट पे देखोगे। तो आप देख सकते हो कि किस तरह से जो है मूली में पानी निकल रहा है। बहुत अच्छी तरह से स्क्वीज़ कर लिया है और ये प्रोसेस मैं एक से दो बार करूँगी, क्योंकि पानी बहुत निकलता है मूली में, तो दो बार तीन बार तो आपको करना पड़ता ही पड़ता है, जब तक कि अच्छी तरह से मूली पानी ना निकल जाए। अब देखिए एकदम सूख गई है मूली, आप देख सकते हो बहुत अच्छी तरह से। अब हम इसमें थोड़ा से नमक ऐड करेंगे। साथ में यहाँ पर मैंने हरी धनिया, हरा मिर्चा और जो स्प्रिंग अनियन होती है वो काट के रखी है। इसमें हम अनियन नहीं डालते हैं, स्प्रिंग अनियन डालते हैं। हम अपनी बात कर रहे हैं, आप चाहो तो अनियन डाल सकते हो, ये आप पे डिपेंड करता है। तो हरी धनिया और हरा मिर्चा आप अपने टेस्ट के अनुसार डालो, हम लोग को तो ज़्यादा पसंद है। और इसमें और कुछ नहीं डालते हैं हम, ना कश्मीरी मिर्च, ना ही लाल मिर्च, कुछ नहीं, बस हरी मिर्च, धनिया, मिर्चा, वो हरा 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 धनिया, हरा मिर्चा और नमक, बस इसको ऐड कर दिया है। और यहाँ पर मैं थोड़ी सी अजवाइन ऐड करूँगी, क्योंकि मूली के पराठे बन रहे हैं तो आप समझ सकते हो कि क्यों डाल रही हूँ। तो चलिए आज आपको मैं अपनी तरीके से बताती हूँ कि मूली के पराठे मैं किस तरह से बनाती हूँ। तो यहाँ पर मैंने दो लोई ली हैं छोटी-छोटी और उसको बेल लिया है रोटी की तरह, आप देख सकते हो। खूब सारा मैंने मूली को इसमें भर दिया है, आप देख सकते हो कितना सारा भरा है, बिल्कुल बाहर की तरह। और इसको जो है कवर कर दिया। आपके मूली के पराठे जो हैं बहुत कम फटेंगे इस ट्रिक से अगर आप बनाते हो मूली के पराठे। तो बस साइडों को मैंने स्टिक कर दिया है और अब मैं पलट कर इस पर थोड़ा से जो है सूखा आटा लगाऊंगी और आटा लगाने के बाद इसको अच्छी तरह से हल्के हाथों से बेलूँगी। अच्छा, मैं आपको बता दूं, पहले आपको बीच में बेलना है, उसके बाद साइड्स में। तो देखिए धीरे-धीरे आपके पराठे जो हैं घूमते रहेंगे। आपको लोई बहुत छोटी-छोटी लेनी है, बहुत बड़ी-बड़ी मत लीजिएगा, नहीं तो बहुत मोटे पराठे हो जाएंगे। और साइडे पे ध्यान रखिएगा, साइड को पतला कर दीजिएगा, क्योंकि साइड पे अगर आप पतला कर दोगे ना तो पराठे एकदम बढ़िया से बनेंगे और बहुत भरे भरे पराठे बनते हैं। तो ये देखिए हमारे मूली के पराठे डाल दिए। अच्छा, आप चाहो तो बटर या घी से कर सकते हो, मगर सर्दियों का समय है तो सरसों का तेल बेस्ट रहता है। वैसे तो हमारे यहाँ ऑल टाइम सरसों का तेल ही यूज़ होता है। तो यहाँ पर जो है मैंने पराठों को अच्छी तरह से सेक लिया। साइड में अच्छी तरह से सेक लीजिएगा, क्योंकि डबल होते हैं तो पकने में थोड़ा सा समय लगता है। तो बस देखिए हमारे पराठे तैयार हो गए हैं।
तो भाई हमारे गर्मा गर्म मूली के पराठे तैयार हैं। चलिए आपको दिखा देती हूँ कि किस तरह के लग रहे हैं मूली के पराठे। और जो ट्रिक मैंने आपको बताई है उस तरह से आप बनाएंगे ना मूली के पराठे, उसका ओरिजिनल स्वाद भी नहीं खोएगा, साथ में बहुत टेस्टी लगते हैं। आपके पराठे बहुत कम फटेंगे, फटते तो हैं मूली के पराठे, मैं आपसे ये कह दूं कि नहीं फटते हैं तो ऐसा हो ही नहीं सकता, मूली के पराठे फटते ज़रूर हैं। तो हल्के फुल्के फटेंगे, मतलब बहुत ज़्यादा नहीं फटते हैं। और देखिए मैंने कच्चे मूली को घिस के बिना पकाए पराठे बनाए, क्योंकि हमारे यहाँ ऐसे ही बनते थे, मेरी मम्मी ऐसे ही बनाती थी। बनाती दोनों तरह से थी, मगर ये ज़्यादा बनाती थी ये तरीका, ये थोड़ा से विलेज स्टाइल में है। चलिए बातें बहुत हो गई, पराठे आपको दिखाते हैं।
तो ये देखिए हमारे मूली के पराठे तैयार हैं, साथ में मूली का कुचला है और बहुत से लोग जानते होंगे इसको और बहुत से लोग नहीं जानते। अगर आपको इसकी रेसिपी चाहिए तो ज़रूर बताइएगा। ये देखिए हमारे मूली के पराठे कितने बढ़िया तरह से खुल गए हैं परत में, ये देखिए, और कितने भरे भरे हैं, है ना? अच्छा लग रहा है ना? तो बनाइएगा, खाइएगा ज़रूर।
बहुत ही बढ़िया बने हैं, सबको इतने पसंद आए। तेजस कैसे लगे?
बढ़िया।
तेजस को भी पसंद है, हस्बैंड को भी बहुत
बढ़िया है, बढ़िया है, बहुत बढ़िया है, एक्स्ट्रा बढ़िया, ट्रिपल बढ़िया, चौपल बढ़िया।
सबको बहुत पसंद आए मूली के पराठे। तो चलिए मैं खाना खा लेती हूँ, फिर आपसे मिलती हूँ।